नमस्कार, न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करेंगे covid-19 की किस रफ्तार से दुनिया में बढ़त हो रही है और क्या हम उसके ऊपर काबू पा रहे हैं दुनिया के स्तर पे और भारतवर्ष के स्तर पे। आइए पहले देखते हैं कि दुनिया की क्या हाल है। दुनिया की अगर देखें, जैसे हम अक्सर दिखाते हैं जो वर्ल्डोमीटर की फिगर्स है, उससे कुछ चीजें साफ है कि अभी भी जिस रफ्तार से covid-19 बढ़ रहा है दुनिया में, उसमें हम काबू नहीं पा पा रहे हैं। अभी भी नए नए एपिसेंटर्स कह सकते हैं डिजीज की उभर के आ रही हैं। जैसे न्यू केसेस की अगर आप संख्या देखें तो इस वक्त हिंदुस्तान सबसे आगे है, ये तो सही है। और इसके बाद की मुल्कों को अगर देखें तो हम देखेंगे बांग्लादेश काफी रफ्तार से बढ़ रही है, हम देखेंगे साउथ अफ्रीका काफी रफ्तार से बढ़ रही है, ईरान फिर लग रहा है कि थोड़ी तेजी पकड़ रही है। तो ये सब फिगर्स देखते हुए और उसके साथ साथ अमेरिका की जो हालात है उसमें बहुत अच्छी हालत में वो नहीं पहुंचे हैं। अभी भी वहां करीब 40-45 हजार लोग हर रोज बीमार पड़ रहे हैं, नए केसेस आ रहे हैं और ब्राजील की हालत भी काफी खराब है। हम हिंदुस्तान पहले सोच रहे थे कि हम शायद लॉकडाउन के वजह से हमारे यहाँ पर इतनी प्रभाव नहीं पड़ेगा। हम इस वक्त सबसे आगे दो चीजों में है। वो तो ये है कि सबसे तेजी से जो नए इन्फेक्शंस कहेंगे दुनिया में हो रही है, हमारे यहाँ हो रही है। हमारे यहाँ पिछले दिन करीब पैंसठ हजार लोग नए इन्फेक्शंस के रूप में आए और इसको देखते हुए हमारे यहाँ पर इन्फेक्शंस की बढ़ोतरी पर हमें हम लगाम नहीं लगा पाए, ये तो साफ है। उसके साथ साथ जो मृतकों का संख्या इस वक्त हम सबसे आगे नहीं है, हम तीसरे स्थान पे हैं, पर कुछ दिनों कुछ दिन हम आगे चले जाते हैं, नंबर एक स्थान पे आ जाते हैं, कुछ दिन थोड़ा पीछे रहते हैं, पर हम तीन मुल्कों में है जहां पर सबसे ज्यादा लोगों की मौत हो रही है और उस पे अमेरिका शामिल है, जबकि अमेरिका में टोटल केसेस हमारे से बहुत ज्यादा है, करीब दुगना से ज्यादा है। तो वो उसके साथ हम इस वक्त कंपीट कर रहे हैं मृतकों की संख्या में, ये हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। इसका मतलब जो हम सोच रहे थे हमारे यहाँ मृतकों का संख्या इतनी हुई नहीं है, ये गलत फहमी है और इस पे हम थोड़ी देर बाद और भी जिक्र करेंगे।
तो ये मोटा मोटा जो तस्वीर है वो हमारे लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि ये दिखाता है कि अभी भी हमारे जो केसेस हैं, टोटल केसेस हैं, उसकी जो संख्या है दुनिया में जिस रफ्तार से बढ़ रहा है, तो उसमें हमारी बढ़ोतरी करीब करीब वही रफ्तार है जो पहले थी। इसका मतलब पिछले करीब करीब 90 दिन या 100 दिनों में हमारा जो ग्राफ का कोई फ्लैटनिंग नजर नहीं आ रहा है और दूसरे जो आगे बढ़े हुए मुल्क हैं जैसे अमेरिका है, ब्राजील है, जो हमसे संख्या में आगे है, तो उनकी ग्राफ हमारे से फ्लैट थोड़ी सी है। उनका भी बढ़ोतरी हो रही है पर हमारी बढ़ोतरी की रफ्तार उनसे ज्यादा है। उनके टोटल संख्या जो है इस वक्त 5.6 मिलियन है, तो वो अगर डबल करती है तो डबलिंग का टाइम उसमें 40-45 दिन होगा, तो वो 11-12 लाख पहुंचेंगे करीब एक डेढ़ महीना बाद। हम जिस रफ्तार रफ्तार से बढ़ रहे हैं, हमारी डबलिंग रेट इस वक्त जो है वो करीब 20 से 25 दिन के बीच में है। इसका मतलब एक महीने के अंदर अभी जो हमारी 27 लाख की संख्या है, 2.7 मिलियन की संख्या है, वो करीब करीब 5.4 मिलियन में पहुंच जाएगा। इसका मतलब है कि हमारी डबलिंग रेट इन दोनों देशों से काफी आगे है और ये हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। दूसरी बात कि ज्यादातर जो मुल्क काफी पहले बीमार रहे, चाहे वो इटली हो, फ्रांस हो, यूके हो, यूके में फिर थोड़ी सी बढ़ोतरी आई है, पर बहुत ज्यादा जर्मनी हो, इन जैसे यूरोपियन यूनियन के मुल्क थे, वो लगता है कि उनकी बढ़ने की रफ्तार बहुत धीमी हो गई है। सिर्फ हमारे साथ इस रफ्तार से जो बढ़ रहा है, मेक्सिको बढ़ रहा है कह सकते हैं, उसका भी बढ़ने की रफ्तार हमसे कम है। तो ये जो तस्वीर दिखा रही है कि हमारे यहाँ पर बढ़ने की रफ्तार में अभी भी हम कोई लगाम नहीं लगा पाए। ये तो हुई एक बात। दूसरी बात है कि बहुत सारे बातें कही जा रही है और उसमें मैं इस बात पे आऊंगा, क्या हमारे यहाँ पर जो कहा जा रहा है कि केस फैटेलिटी रेशियो रेट ये हमारा कम है, मतलब जितने लोग बीमार पड़े हैं उसमें मृतकों की संख्या परसेंटेज के हिसाब से दुनिया से कम है। एक हिसाब से केस फैटेलिटी रेट का कम होने का मतलब क्या है, उसको समझने के पहले केस फैटेलिटी रेट क्या है इसको जरा समझने की कोशिश करें।
केस फेटिलिटी रेट मतलब जितने आपके पास जाने माने केसेस है जो आप जानते हैं, पहचान लिए हैं कि covid-19 है, उसमें से कितने लोग लोगों की मौत हो रही है, इसको अगर आप देखें ये केस फेटिलिटी रेट कह सकते हैं, कितने लोग रिकवर किए हैं प्लस कितने लोग मरे हैं, डिनोमिनेटर नीचे होता है और ऊपर होता है कितने लोग मरे हैं। इसका मतलब जो केसेस रिजॉल्व हो गए कहते हैं, रिजॉल्व मतलब दोनों तरफ रिजॉल्व हो सकती है, एक मौत से, एक ठीक हो जाने पे। तो ठीक हो जाने वाले लोग और जो मृतकों है उनकी केसेस रिजॉल्व हो गई है, वो डिनोमिनेटर होती है, लाइन के नीचे होती है, भाग ये इससे करते हैं, और जो जिसको भाग करते हैं, डिवाइड जिसको करते हैं, वो है कितने मृतक मरे हैं उसमें बीमारी से, जो हम जानते हैं इस बीमारी से मरे, मरे हैं। तो उसका परसेंटेज अगर करेंगे तो हम करीब 2% के लगभग हैं। पर दूसरी बात हमें ये देखना पड़ेगा कि जो परसेंटेज फेटलिटीज की बात हम कर रहे हैं वो उस वक्त की है जब covid-19 के बारे में खास जानकारी नहीं थी, तो लोगों को उस वक्त मालूम नहीं था कि कैसे इसको ट्रीट करना है, अस्पताल में कैसे इसको संभालना है। और इसीलिए इटली में जब बड़े पैमाने पे बीमारी फैली तो अस्पताल काफी बेहाल रहे और इसीलिए वहां मौत काफी ज्यादा हुई। पर वो एक वजह नहीं है। दूसरी वजह है कि इटली को डेमोग्राफिक प्रोफाइल जिसे कहते हैं, कितने लोग किस एज ग्रुप में है, उस हिसाब से इटली का एज ग्रुप, उसका एवरेज जिसको मीडियन एज कहते हैं, करीब 43 की लगभग है, जबकि हमारी मीडियन एज जो है 26-27 की लगभग है। तो इसमें क्या होता, फर्क क्या है कि बीमार जो पड़ रहे हैं उसकी एज ग्रुप अगर देखें तो देखेंगे कि जो बीमार पड़े हैं 80 के ऊपर की जो उम्र की है तो उनमें फेटलिटी काफी ज्यादा हुई है। तो इसका मतलब है कि बूढ़े लोग अगर एक देश में ज्यादा होते हैं तो बीमार अगर सभी पड़ते हैं, एक फ्रैक्शन सभी परसेंटेज के हिसाब से बीमार पड़ते हैं, तब उसमें मृतकों की संख्या उस देश में ज्यादा होगी जहां पे बूढ़े लोग ज्यादा हैं और नौजवान लोग कम है, और जहां पे नौजवान लोग ज्यादा है तो वहां पर मृतकों की संख्या कम होगी, क्योंकि नौजवान लोगों में फेटलिटी रेट 30 साल के नीचे बहुत कम होती है, खास तौर से जो 20 साल के नीचे लगभग न के बराबर होती है। फिर भी कुछ तो बीमार पड़ेंगे, कुछ लोग तो को, कुछ कम उम्र के लोग भी मरेंगे, पर अगर बड़े पैमाने पर देखें जहां पर हम लाखों की बात कर रहे हैं, उसमें 10-20 से इतना फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो चीज है कि उम्र की प्रोफाइल, डेमोग्राफिक प्रोफाइल जिसे कहते हैं, हमारा एक बहुत बड़ा फायदा है कि हमारी डेमोग्राफिक प्रोफाइल में बूढ़े लोगों की इतनी संख्या है नहीं। We are one of the youngest countries. दुनिया में नौजवान मुल्कों में एज के हिसाब से डेमोग्राफिक, डेमोग्राफिक प्रोफाइल से हम है।
इसीलिए इस पर कोई हमें गर्व गर्व करने की जरूरत नहीं है कि हमारे यहाँ the fatality rate, case fatality rate calculation की बात मैं छोड़ देता हूँ, केस फेटलिटी रेट इटली जैसे मुल्कों से कम है। ये सिर्फ हमारी डेमोग्राफिक प्रोफाइल का फायदा है। एक चीज पे हम और भी बेहतर है कि वहां पर ओल्ड एज होम्स जो है, बूढ़े लोग जहां पर है, बहुत सारे इकट्ठा रहते हैं, कॉमन स्टाफ है, वहां पर बड़े तेजी से ये बीमारी फैली है, क्योंकि इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड है, उनकी इम्यून सिस्टम कमजोर है, इसीलिए काफी पैमाने पे वहां पर covid-19 बढ़ा है। यूनाइटेड किंगडम हो, यूरोपियन यूनियन हो, अमेरिका हो, सब इन जगहों पर जिसको उन्नत देश कहते हैं, डेवलप्ड इकोनॉमीज कहते हैं, वहां पर क्योंकि ये एक प्रॉब्लम है कि ओल्ड एज होम्स काफी पैमाने पे हैं और ओल्ड एज होम्स में बहुत सारे ऐसे हैं गरीब लोग भी हैं, तो उस पर उनका पब्लिक सरकार की तरफ से उनकी फंडिंग आती है। इन सब देखते हुए इन जगहों पे बीमारी काफी तेजी से फैली है। हमारे यहाँ ये चीज है नहीं, हमारे यहाँ सिर्फ ना कि बूढ़े लोगों की संख्या कम है, पर ओल्ड एज होम्स जो कि एक सेंटर्स बन रहा है कम से कम इन मुल्कों में जहाँ पे बूढ़े लोग काफी एक साथ ओल्ड एज होम्स में रहते हैं, ये हालात हमारा है नहीं, इसीलिए हम उस हिसाब से हमारा संख्या इन जगहों पे बढ़ने की संभावना नहीं है। तीसरी बात हम इस पे आना चाहते हैं कि सेरो प्रेवलेंस स्टडीज जो कहा जा रहा है इसकी अहमियत क्या है, क्योंकि आप जानते ही हैं काफी जगहों पे इस वक्त खबर निकल रही है कि जैसे मुंबई में है, दिल्ली शहर में है कि सेरो प्रेवलेंस स्टडीज हुआ है, पुणे में हुआ है, तो उससे हम क्या निष्कर्ष पे पहुंच सकते हैं। साफ है कि सेरो प्रेवलेंस स्टडीज बता रहा है कि जितना शनाख्त केसेस है, आइडेंटिफाइड केसेस है, उससे ज्यादा इन्फेक्शंस रही है। इन्फेक्शंस रहने का मतलब है कि आपके शरीर में ये जो वायरस है ये आया, पर आपके इम्यून सिस्टम ने इससे मुकाबला कर पाया, तो बहुतों में ये डिजीज के स्तर पे आप बीमार नजर नहीं आए, पर आपके पास इन्फे, आपके इन्फेक्शंस थे। तो यह साबित करता है कि इन्फेक्शन के संख्या काफी ज्यादा रही बीमारों से। सेरो प्रेवलेंस स्टडी से हमें यह पता चलता है कितने लोगों में एंटीबॉडीज इस बीमारी के खिलाफ निकला। एंटीबॉडीज होने का मतलब बीमारी तो नहीं सब में आई, पर उसके बॉडी में जीवा इनकी वायरस जरूर आई है और इसका इम्यून सिस्टम उससे मुकाबला काफी लोगों को कर पाया। दो निष्कर्ष इस पे पहुंच हम पहुंच सकते हैं। एक तो एक इन्फेक्शन का रेट आइडेंटिफाइड रेट से काफी ज्यादा है, मतलब डिजीज जिनको दिखाई पड़ता है और जितने लोग इन्फेक्टेड होते हैं इसका एक फर्क है।
क्या इन्फेक्टेड लोग दोबारा बीमार पड़ सकते हैं? चांस कम है, क्योंकि एक बार अगर फाइट कर लिया, एंटीबॉडीज उनके शरीर में अगर है तो दोबारा भी इन्फेक्शन अगर कोई होता है तो उससे वो जूझ पाएंगे, तो शायद उनको और दोबारा कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर बीमारी भी होगी तो हल्का बीमारी होगी, इससे ज्यादा शायद नहीं होगी। पर इससे क्या हम निष्कर्ष पे पहुंच सकते हैं कि इतनी ज्यादा खतरनाक बीमारी नहीं है? नहीं। क्यों? क्योंकि आप देखिए, इसका मतलब ये निकलता है कि इन्फेक्शंस काफी ज्यादा रहा है लोगों में। इसका मतलब जिस तेजी से फैला है उसका हमारा अंदाजा नहीं है, और जिसको हम जान रहे हैं बीमार पड़े हैं उससे ज्यादा ये फैली है। इसका मतलब जिनके बीच में ये फैली है वो भी इसको और फैला सकते हैं। ये मत समझना समझना क्योंकि उनको डिजीज के लक्षण उनके शरीर में नहीं आए वो इन दूसरों को इन्फेक्ट नहीं करेंगे। उसमें से एक सेक्शन ये है जो डिजीज की लक्षण नहीं होता फिर भी वो इन्फेक्शन को स्प्रेड कर सकते हैं। इसका मतलब है कि एक हिसाब से तसल्ली है कि बहुत सारे लोग बीमार से जूझ पा रहे हैं, तसल्ली होनी चाहिए, पर उसके साथ साथ खतरा क्या है कि वो इन्फेक्टेड हैं तो इन्फेक्शंस दूसरों में फैला सकते हैं और उसको जूझना हमारे लिए जरूरी है। तो seroprevalence study से ये पता चलता है कि बहुत जितने लोग बीमार पड़ रहे हैं, एक सेक्शन ऐसा है कि इन्फेक्शन के बावजूद बीमारी के लक्षण नहीं दिखाई पड़ रहा है, बीमार नहीं पड़ रहे हैं, पर वो इन्फेक्टेड हैं और दूसरों को इन्फेक्शन कर सकते हैं। इसका मतलब हमारा ये महामारी से जूझने का काम में कॉम्प्लिकेशन पैदा करती है। हमें लग सकता है कि यहाँ पर तो खास बीमारी हो नहीं रही है, पर उसकी फैलाव, बीमारी की फैलाव अभी भी चल सकता है, बढ़ सकता है, क्योंकि अभी भी नॉन जो डिजीज जिनके लक्षण नहीं दिखाई पड़ रहे हैं वो भी इन्फेक्टेड है और इसको फैला सकते हैं। तो अर्बन एरियाज में एक दो लोग सौ दो सौ लोगों को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं, खास तौर से जिम हो, जिसे रेस्टोरेंट हो, सिनेमा हॉल्स हो, ऐसे जगहों पे जहां पर क्लोज्ड चार दीवारी के अंदर आप हैं, वहां पर सांस सांस ले रहे हैं या सांस फेंक रहे हैं आप, आपके इसके जरिए काफी एक साथ काफी लोगों को इन्फेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके अंदर फेफड़ों या नाक या सांस नली में आपकी इन्फेक्शन है जिसके बारे में आपको पता नहीं है। तो इसको देखते हुए सुपर स्प्रेडर इवेंट्स की संभावना खास तौर से बीमारी के लक्षण निकलने के पहले जब वो काफी इन्फेक्टेड स्टेज में रहते उस वक्त काफी ज्यादा है। मतलब सेरो प्रेवलेंस जो स्टडीज है, मैं उस पर आंकड़ों में आने जा रहा हूं, उससे यह साबित होता है कि बीमारी पे एक तरफ तो ये है कि जितने लोग इन्फेक्टेड हो रहे हैं बीमार नहीं पड़ रहे हैं सब, पर उसके साथ साथ ये भी है कि जितने लोग बीमार पड़ रहे हैं, लक्षण दिखाई पड़ रहा है, हमको मालूम है वो बीमार हैं, उससे मौत की संख्या को देखते हुए हमें साफ है कि बीमारी ये अभी भी महामारी जो है ये इन्फ्लुएंजा जैसी मामूली चीज नहीं है, इसकी रफ्तार बढ़ने की काफी ज्यादा रही है। इस रफ्तार में कोई इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक 1918 का बाद आया नहीं दुनिया में। और जितने लोगों की मौत हो रही है, मौत की संख्या अगर देखें तो इस, इस उन्नीस सौ अठारह के बाद कोई इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक में इतनी मौत नहीं हुई है। और अभी भी, अभी भी covid-19 की कमने, कम होने की रफ्तार दिखाई नहीं पड़ रहा है। दूसरे देशों, दूसरे जगहों, इन देशों में जैसे अमेरिका, ब्राजील, भारतवर्ष, ऐसी जगहों पे एक शहर से दूसरे शहर ये फैल रहा है। कुछ जगहों पे कम हो रहा है तो कुछ जगहों पे बढ़ भी रहा है। तो इसको देखते हुए इस ये महामारी की तरह जिस जिस महामारी को हम की हम बात कर रहे हैं, अभी भी महामारी से हमें चिंता करनी चाहिए कि इससे कैसे हम काबू पाएं। और वैक्सीन एक तरीका है, वैक्सीन के साथ साथ आपके सोशल डिस्टेंसिंग, टेस्टिंग, अस्पताल की केयर, लोगों की बीमार पड़े तो उनकी मौत ना हो, इन सब चीजों के हमें अभी पैना नजर रखनी पड़ेगी और हमारे सरकारों की ये जिम्मेदारी है। हम बहुत बार इसकी बातचीत कर चुके हैं, आज इसका हम जिक्र नहीं करेंगे, पर हम आखिरी बात पे आना चाहते हैं। सेरो प्रेवलेंस स्टडीज बता क्या रहा है? ये बता रहा है कुछ शहरों में, जैसे दिल्ली शहर है, पूना है, आपका मुंबई शहर है, इस पे सेरो प्रेवलेंस दिखा रहा है कुछ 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 जगहों पे 40% करीब, कुछ जगहों पे धारावी में जैसे सत्तावन परसेंट तक सेरो प्रेवलेंस स्टडीज बता रहा है कि लोग इन्फेक्टेड थे, पर वो कुछ उसमें से कुछ बीमार पड़े, पर सत्तावन परसेंट लोग वहां पर इन्फेक्शन एंटीबॉडीज दिखा रहा है। इसका मतलब शरीर में आया था, उसके साथ ही जूझ पाए, ये तो ज्यादा वायरल लोड नहीं था, ये तो उनकी इम्यून सिस्टम काफी मजबूती से इसका मुकाबला कर पाए, वो बीमार नहीं पड़े और उनके शरीर में एंटीबॉडीज है, तो शायद दोबारा बीमार पड़ने का संभावना बहुत कम है। तो पर अगर मुंबई शहर के दूसरी जगहों पर देखें, देखेंगे बहुत ऐसी जगह हैं जहां पर पांच परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट है। इसका मतलब मुंबई शहर के स्तर पे सत्तावन परसेंट नहीं है। अगर हम एवरेज करेंगे, एवरेज से लगता है तीस परसेंट, परसेंट शायद अच्छा फिगर है, उनके पास बीमारी पहुंच चुकी थी, पर लोग बीमार, बीमारी से रिकवर कर गए, तो बीमार की कोई लक्षण शरीर में नहीं आया, तो वो और बीमार पड़ने वाले नहीं है। पर उसको ये दिखाता है कि सत्तर परसेंट न कि अभी इस तरह से एवरेज के बाहर है, मतलब 70% अभी भी बीमार नहीं पड़े हैं, उन पे इन्फेक्शन नहीं आए, बीमार पड़, पड़ सकते हैं। उसके साथ साथ ये भी बताता है मुंबई शहर में, दिल्ली शहर में, पुणे में ऐसे बहुत जगह है जहां पर बीमारी पाँच, सात, सात परसेंट, दस परसेंट है। उन जगहों से अगर फैलना फिर शुरू हो तो फिर फैलेगा। तो ये समझना कि एवरेज क्योंकि 25 है या 30 है या 35 है, इससे हमें संतुष्टि मिल जाएगी, ये सही नहीं होगा, क्योंकि ये भी दर्शाता है कि बहुत जगहों पे, इन शहरों पे अभी भी लोग बीमारी उनके पास पहुंची नहीं है, इसका मतलब बीमार पड़ने की संभावना है। और इसीलिए किसी भी तरह हमारी जो नज़र इन चीज़ों पे होनी चाहिए, मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, भीड़ ना करना, बंद जगहों पर ना जाना, और उसके साथ साथ सरकार की तरफ से जो जिम्मेदारियां है कि टेस्टिंग करे, टेस्ट अस्पतालों की इस तरह से हैंडल करें कि सीरियस केसेस को हैंडल कर सकते हैं, दवाइयों की इंतजाम करें खासतौर से अस्पताल में, और ऐसी दवाएं जैसे रेमडेसिविर की बात की जा रही है सस्ते दाम में आम जनता को मिले, और वैक्सीन जब आएगी तब तो खैर हमारे पास हथियार होगी, पर वैक्सीन की तैयारी हमें करनी चाहिए ताकि वैक्सीन अगर निकलती है जल्दी से पूरे भारतवर्ष की जनता के पास ये पहुंचे। ये अभी भी लड़ाई जारी है और हमारे मुल्क में खास तौर से अभी भी लड़ाई पर हम कोई बाजी जीतने वाली स्थिति में नहीं है, बल्कि हमारी जो जिस रफ्तार से बढ़ रहा है उसको देखते हुए काफी चिंता की बात है कि हमारी बीमारी की संख्या, बीमारों की संख्या ये अगर लगातार इस रफ्तार से बढ़ती रही तो हम डेढ़ महीने दो महीने में सबसे बीमार मुल्क माने जाएंगे। और अभी तो सिर्फ इतना ही है कि हर दिन जितने नए इन्फेक्शंस निकल रहे हैं उसमें से हम नंबर वन की स्थिति में है। जब तक हमारी वो संख्या नहीं घटेगी तब तक हम नहीं कह सकते हम बीमारी पे काबू पा रहे हैं। अगर सिर्फ देखें कितने लोग हर रोज बीमार पड़ते हैं और कितने लोग रिकवर करते हैं, देखेंगे अभी भी जितने लोग बीमार पड़ रहे हैं उन जो लोग रिकवर कर रहे हैं उनसे ज्यादा है। इसका मतलब टोटल एक्टिव केसेस जिसे कहा जाता है, टोटल एक्टिव केसेस अभी भी हिंदुस्तान में बढ़ोतरी के रास्ते पे है। या यही चिंता की बात है, क्योंकि टोटल इन्फेक्टेड केसेस बढ़ता रहेगा, इसका मतलब है कि बीमारी बढ़ती ही जाएगी, इस पर नीचे आने की ग्राफ की स्थिति नहीं है। आज इतना ही, देखते रहिएगा न्यूज़क्लिक, हम covid-19 और भी इश्यूज आपके सामने लाएंगे।